हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार और आइए आप सभी का स्वागत है Learningo यूट्यूब चैनल के अंदर। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि आप RSMSSB का फॉर्म कैसे भर सकते हैं, साथ ही साथ इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। पूरा का पूरा नोटिफिकेशन हम ओवरव्यू में देखेंगे, एक फटाफट क्विक गो थ्रू करेंगे। तो सबसे पहले यह है इसके फॉर्म का फॉर्मेट, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अंदर क्या क्या आपको भरना है वो आप देख लीजिएगा, ये यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। नाम वगैरह यहाँ पर आप देख सकते हैं, भर्ती का नाम है, यहाँ पर अपना नाम लिखना है, तो यहाँ पर अभ्यर्थी का नाम है, भर्ती का नाम वगैरह यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको फॉर्म स्टार्ट होता है यहाँ से, ठीक है, दो यहाँ से। तो यहाँ पर आपका आवेदक का नाम लिखना है, पिताजी का नाम लिखना है, यहाँ पर यहाँ पर माता का नाम लिखना है, यहाँ पर लिंग लिखना है और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है और यहाँ पर आपको कैटेगरी लिखनी है, ठीक है। तो ये हो गया कुछ चीज़ें। और यहाँ पर आपका रिलीजियस लिखना है, अगर आपकी यहाँ पर मैरिटल स्टेटस है, विवाहित है, अविवाहित है, वो लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, ईमेल आईडी लिखनी है और यहाँ पर आपकी जीवित बालक अगर शादीशुदा है तो वो चीज़ें लिखनी है। इसके अलावा यहाँ पर आपको एड्रेस लिखना है, आपका एड्रेस यहाँ पर और यहाँ पर दोनों में आ जाएगा, यहाँ पर एड्रेस और फ़ोन नंबर, ठीक है। तो इस फॉर्म में एड्रेस और आपका फ़ोन नंबर वगैरह ये आ जाएंगे, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं और इसके अलावा आपको रेजिडेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर दोनों सेम है तो दोनों को सेम कर दीजिएगा। और पर्सनल डिटेल्स के अंदर आपको नेशनलिटी वगैरह ये चूज़ करनी है, नेशनलिटी आपको लिखनी है, होम डिस्ट्रिक्ट, गृह डिस्ट्रिक्ट, तहसील वगैरह ये सब वहाँ पर आ जाएंगी। तो जैसे आप राज्य सेलेक्ट करेंगे वैसे आपका जिला सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में आपका ब्लॉक वगैरह ये सब कुछ आ जाएगा, फिर गाँव भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये थी कुछ चीज़ें। इसके अलावा आप अगर स्पोर्ट्स पर्सन है तो स्पोर्ट्स पर्सन की डिटेल भी आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके अलावा और चीज़ें हैं, टूर्नामेंट ट्रेनर और उनका मेडल का नाम वगैरह ये आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और चीज़ें मैं आपको क्विकली बता देता हूँ। इसके अंदर आपको educational क्वालिफिकेशन लिखनी है, आपको यहाँ पर स्कूल का नाम, रोल नंबर, उत्तीर्ण होने की तिथि, सीजीपीए, परसेंटेज वगैरह सब कुछ लिखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको और चीज़ें देख रखी है, डैशबोर्ड के अंदर बोर्ड का नाम वगैरह, ऑर्डर आईडी और ये सारे आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको प्रेफरेंस देनी है टीएसपी और नॉन टीएसपी दोनों को ही। तो यहाँ पर आपकी जो प्रेफरेंस है, फर्स्ट प्रेफरेंस, थर्ड प्रेफरेंस क्या है, तो ये सारे प्रेफरेंस आपको भरनी है, जितने भी प्रेफरेंस यहाँ पर पाँच सात लेता है वो सारी भरनी है। इसके अलावा फीस भरनी है आपको, ओबीसी के हैं तो अलग फीस है और एससी एसटी के हैं तो अलग फीस है, वो हम आपको बता देते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर हम देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। उससे पहले मैं यहाँ पर आपको पीपीटी बता देता हूँ। तो यहाँ पर rajasthan वीडियो इसकी एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम के बारे में कुछ चीज़ें बता देता हूँ। एग्ज़ाम का पैटर्न देखते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है एग्ज़ाम का पैटर्न। जो टीयर वन का एग्ज़ाम होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा और जो टीयर टू का एग्ज़ाम होगा उसी से बेसिस पर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी। जो टीयर वन के एग्ज़ाम है उसके अंदर कितने अभ्यर्थी पास किए जाएंगे, number of vacancies into fifteen X, यानी कि यहाँ पर अगर मान लीजिए चार हज़ार वैकेंसीज है तो यहाँ पर चार हज़ार का पंद्रह गुना कैंडिडेट्स मेंस एग्जाम के अंदर भाग लेंगे। ये इनका पूरा स्ट्रेटजी है, ये पहले से ही डिसाइड कर रखा है। तो यहाँ पर अगर चार हज़ार कैंडिडेट्स हैं, चार हज़ार वैकेंसीज हैं, तो यहाँ पर साठ हज़ार लोग यहाँ पर आपको मेंस के अंदर देखने को मिलेंगे। साठ हज़ार लोगों को मेंस के लिए पास किया जाएगा। तो ये यहाँ पर पहले ही दिया हुआ है। तो पहला पॉइंट पढ़ते हैं, ग्राम विकास अधिकारी के पदों पर भर्ती हेतु दो चरणों में आयोजित की जाएगी परीक्षा। प्रथम चरण में प्रारंभिक परीक्षा यानी प्री एग्जाम होगी और दूसरे चरण में आपकी मेंस एग्जाम होगी, और जो प्री एग्जाम होगी वो क्वालिफाइंग नेचर की होगी, और जो मेन एग्जाम है उसी के अंकों के बेसिस पर आपका मेरिट तैयार किया जाएगा और उसी के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होगा। मुख्य परीक्षा में प्रवेश पत्र दिए जाने प्रवेश दिए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या इस परीक्षा के माध्यम से भरी जाने वाली श्रेणीवार रिक्तियों की कुल संख्या की पंद्रह गुना होगी। यानी कि जितनी भी वैकेंसीज है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है, उसके पंद्रह गुना कैंडिडेट्स मेंस एग्जाम के अंदर बैठेंगे। ठीक है, कई कई के अंदर दस गुना कैंडिडेट्स होते हैं, बट इसमें थोड़े से ज़्यादा हैं, तो इसमें पंद्रह गुना कैंडिडेट्स यहाँ पर मेंस एग्जाम के अंदर बैठेंगे। कहीं कहीं जो सेंट्रल गवर्नमेंट की एग्जाम्स होती है उसके अंदर टेन एक्स कैंडिडेट्स बैठते हैं, जैसे कि आर्मी की एग्जाम्स हो गई, एसएससी जीडी की एग्जाम्स हो गई, इन एग्जाम्स के अंदर दस गुना कैंडिडेट्स को पास किया जाता है। बट RSMSSB की वीडियो की पोस्ट के लिए यहाँ पर आपको पंद्रह गुना कैंडिडेट्स मेंस एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। और थर्ड पॉइंट पर दे रखा है, बोर्ड द्वारा प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन संभवतया दिसंबर 2021 और मुख्य का 2022 फरवरी में किया जाएगा, और बाकी जो डेट है वो पोस्टपोन हो सकती है। इस पे जो पूरा परिवर्तन है उस, उसकी अधिकार की जो वो चेंज करने की जो पूरे राइट्स है वो RSMSSB के पास हैं, तो वो बोर्ड चेंज भी कर सकता है। बाकी अभी तक तो यही डिसाइड है कि दिसंबर के अंदर एग्जाम हो जाएगा। ठीक है गाइज, तो इसका यहाँ पर थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं। ये कंप्लीट सिलेबस नहीं है, एक ओवरव्यू सिलेबस देख सकते हैं। Rajasthan का कंप्लीट जीके आएगा, चाहे करंट जीके हो, चाहे स्टैटिक जीके हो, जियोग्राफी हो, हिस्ट्री हो, कल्चर हो, ठीक है, तो सारा Rajasthan का जीके आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर करंट अफेयर्स तक भी देखने को मिलेंगे, Rajasthan की करंट अफेयर्स वो भी। जनरल नॉलेज, जनरल नॉलेज जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो सेंट्रल के जिसके बोलते हैं ना all India GK, all India GK आपको देखने को मिलेगी, ऑल इंडिया लेवल की जीके भी। इसके अलावा हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाएं आएंगी, और रीजनिंग और मेंटल एबिलिटी यानी कि रीजनिंग आएगी, और करंट अफेयर्स सभी आएंगे, सेंट्रल के करंट अफेयर्स मतलब पूरे वर्ल्ड वाइड करंट अफेयर्स वो देखने को मिलेंगे, और कंप्यूटर की नॉलेज। तो लगभग लगभग अगर सिलेबस देखा जाए तो पटवारी का जो सिलेबस है उसके समान ही है, आप देख सकते हैं ज़्यादातर सिलेबस पटवारी के समान ही है। इसके अंदर थोड़ा सा और चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे आगे का, अगर हम कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा मैं, अगर आपकी डिमांड रही तो, तो उस पर मैं कंप्लीट सिलेबस एक एक चीज़ें कवर करूंगा। अगर आप कमेंट्स के अंदर मुझे लिखकर बताते हैं कि सर हमें पूरा सिलेबस कवर करके बताइए एक एक चीज़ें जिससे हम तैयारी कर सकें, तैयारी स्टार्ट कर सकें, तो उस पर मैं एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। ये तो एक जनरल ओवरव्यू था कि सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें आने वाली है।
और ये चीज़ें और आप देख सकते हैं, इतिहास, संस्कृति, भूगोल वगैरह, ये पूरा डिटेल के अंदर है। तो ऐसे मैं डिस्कस करूंगा लोक नृत्य, ये सारी चीज़ें हैं ना, संत, योद्धा वगैरह सब कुछ, लोक देवी देवता, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिटेल के अंदर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अंग्रेजी और हिंदी दसवीं तक स्तर की ये सारी चीज़ें हम देखेंगे, कंप्यूटर का बुनियादी, जिला राज्य स्तर, सामान्य योग्यता वगैरह, ठीक है। तो ये थी कुछ चीज़ें। अब इसके अलावा हम यहाँ पर देख लेते हैं सिलेबस के अंदर और चीज़ें। ये तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये अगर आप डाउनलोड करना चाहे तो कर सकते हैं। बाकी इसमें आवेदन की प्रक्रिया वगैरह सब कुछ दे रखी है। तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं, यहाँ पर ग्राम विकास अधिकारी, यहाँ पर टोटल पोस्ट कितनी है, अड़तीस सौ छियानवे है, जिसके अंदर टीएसपी की है और नॉन टीएसपी की है। तो यहाँ पर बत्तीस सौ बाईस है और छः सौ चौहत्तर है। तो टीएसपी और नॉन टीएसपी की डिफरेंट डिफरेंट है, बट टोटल है यहाँ पर लगभग चार हज़ार के, चार हज़ार से थोड़ी सी कम है, एक सौ चार वैकेंसी चार हज़ार से कम है, ठीक है। तो वो आप देख सकते हैं। और अब आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर जो मैंने चीज़ें डिस्कस करनी थी वो कर दिए, बाकी अब हम डिटेल में नहीं जाएंगे। फॉर्म कैसे भरना है वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर नहीं बताने वाला, तो फॉर्म कैसे भरने हैं वो भी आप देख सकते हैं। बाकी आपकी जो योग्यता वगैरह है वो आपको बता देता हूँ एक बार मैं। तो जो योग्यता है वो 40 साल से उम्र ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए। 18 और 40 यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा 2022 तक अगर आपकी एज, ध्यान से सुनिएगा, अगर 1 जनवरी 2022 तक आपकी एज 18 साल हो जाती है तो भी आप फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप अपीयरिंग कर रहे हैं किसी भी फाइनल ईयर की एग्जाम के अंदर तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है गाइज। ये था एक डिटेल्ड वीडियो, ज़्यादा डिटेल्ड वीडियो तो नहीं, एक ओवरव्यू वीडियो था। तो वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लेना ताकि आने वाली videos हैं आप मिस न कर पाए। आप सभी का वीडियो देखने के लिए प्रेमपूर्वक धन्यवाद। Thank you.